हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। एक और वीडियो आपके एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, भारतीय आर्थिक विकास के चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है भारतीय अर्थव्यवस्था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ नब्बे, जिसमें हम पढ़ेंगे कृषि के बारे में। भारत में कृषि की स्थिति, भारत में कृषि की विशेषताएं, उसकी समस्याएं क्या क्या हैं, कृषि संबंध, कृषि के विकास की कौन कौन सी नीतियां बनाएगी, इन सब के बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ठीक है, सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है। जैसा कि आप सबको पता है कि भारत को कहा जाता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। कृषि प्रधान देश होने का मतलब ये होता है भारत की मैक्सिमम जनसंख्या जो है कृषि के ऊपर निर्भर है। ठीक है, और भारत की जनसंख्या कृषि के ऊपर निर्भर होने के कारण पुराने टाइम से उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके आज तो कम, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस के समय में भारत की जनसंख्या का लगभग लगभग बहत्तर परसेंट लोग कृषि पर निर्भर थे, क्योंकि करने को कोई दूसरा साधन नहीं, उद्योगों का विकास था नहीं, हस्तशिल्प का विनाश हो चुका था। अंग्रेजों ने हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को, हमारा हमारे इंडस्ट्री को, हमारे एग्रीकल्चर को बर्बाद करा, तो लोग जो है अपनी पेट पालने के लिए, अपनी आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर थे। अब इसकी प्रमुख महत्व क्या क्या है उसके बारे में पढ़ते हैं। Importance of agriculture in Indian economy, right. सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इसके महत्व की, महत्व में नंबर वन आता है आजीविका का प्रमुख स्रोत। भारत में कृषि जो है भारतीय लोगों की आजीविका का, यानी कि अपनी लाइफ को जीने का सबसे पहला स्रोत है। भारत की कुल जनसंख्या का अट्ठावन दशमलव दो प्रतिशत आज भी जो है कृषि के ऊपर निर्भर है। यानी कि कुल जनसंख्या, यानी कि अगर सौ लोग हैं उसमें से अट्ठावन लोग जो है खेती करते हैं, बाकी बचे बयालीस लोग जो किसी दूसरे कारों में कामों में जैसे सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर में इंगेज्ड है। उसके अलावा अगर कहें कार्यशील आबादी का, क्योंकि कुल जनसंख्या मतलब होता है सभी लोग, और कार्यशील का मतलब वे लोग जो एक्चुअली में किसी न किसी काम में एंगेज है, तो टोटल कार्यशील आबादी का पचपन प्रतिशत लोग खेती से संबंधित करते काम करते हैं। इसके अलावा अगर दूसरा पॉइंट बात करें कि भारतीय अर्थव्यवस्था में राष्ट्रीय आय में कृषि का कितना योगदान है। कृषि का राष्ट्रीय आय में योगदान की बात करते हैं उन्नीस सौ पचास इक्यावन में सबसे ज़्यादा हुआ करता था इक्यावन परसेंट, क्योंकि आर्थिक विकास हुआ, सेकेंडरी सेक्टर का डेवलपमेंट हुआ, टर्सरी सेक्टर का डेवलपमेंट हुआ, तो ये घट के उन्नीस दो हज़ार तेरह चौदह में कितना हो गया, तेरह दशमलव नौ प्रतिशत, और दो हज़ार अठारह उन्नीस में ये चौदह दशमलव चार प्रतिशत रहा। ठीक है ना, यानी कि एक समय ऐसा था जब भारतीय राष्ट्रीय आय में सबसे ज़्यादा योगदान कौन देता था, कृषि। ठीक है, क्यों मजबूरी थी, क्योंकि मैक्सिमम लोग खेती में ही जुड़े हुए थे उस समय, ऐसा कोई काम दूसरा था नहीं जिसमें वो इंगेज हो सके। आर्थिक विकास का आधार कृषि है। क्यों? क्योंकि भारत के मैक्सिमम जो रोजगार है वो कृषि से है और लोगों की जो आय है वो भी कृषि से है। ऐसे में आर्थिक विकास का जो आधार ही कृषि रह गया था। औद्योगिकरण का आधार, कृषि जो है भारतीय उद्योगों के विकास का आधार है, बेस है। क्यों? क्योंकि उद्योगों के लिए जो भी कच्चे माल की कच्चा माल चाहिए वो सब कहाँ से जाता है? कृषि से जाता है, खेती से, ठीक है ना। चाहे बिस्किट बनाने के लिए गेहूं हो, आटा आटे के लिए गेहूं चाहिए, ठीक है ना, या फिर कपड़े के लिए कपास होना चाहिए, तेल के लिए जो है सरसों होना चाहिए, सूरजमुखी होना, ये सब खेती से ही जाता है। यानी कि उद्योगों के विकास के लिए, उत्पादकता को बढ़ाने के लिए कच्चा माल चाहिए और कच्चा माल खेती से मिलता है। इसके अलावा जो फाइनल गुड्स है, अंतिम गुड्स है, जो रॉ मटेरियल तैयार होता से फाइनल गुड्स तैयार होता है, उसकी आपूर्ति भी कहाँ होती है? खेती खेती करने के लिए फर्टिलाइजर चाहिए, दवाइयाँ चाहिए, अच्छे बीज चाहिए, मशीनें चाहिए, सब कहाँ से आती है? सब उद्योगों से आती है। कच्चे माल जाता है और वहाँ से तैयार हुआ माल खेती को प्राप्त होती है, ठीक है। नेक्स्ट, विदेशी व्यापार में महत्व। खेती जो है, कृषि जो है, भारत में विदेशी व्यापार का एक बहुत बड़ा जरिया है कि भारत की जो उत्पादन है, जो उत्पादक है, उत्पाद जो है, जैसे हम क्यों गेहूं है, अलग अलग जो है कपास वगैरह है, रॉ मटेरियल है, भारत जो है एक्सपोर्ट करता है और इंपोर्ट भी करता है। ऐसे में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में खेती का एक बहुत ही अहम योगदान आ जाता है। आप सोचिए, जरा सोच के देखिए, इंडिया में जो विदेशी व्यापार को में से अगर कृषि संबंधित उत्पादों को निकाल दिया जाए तो बचेगा क्या? क्योंकि भारत पूरे विश्व में मसालों का सबसे बड़ा जो है एक्सपोर्टर है। भारत जो है विश्व में चाय का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है। भारत जो है विश्व में जो बहुत सारे खनिज पदार्थों का एक्सपोर्टर है। अगर इन सबको अगर निकाल दिया जाए तो, क्योंकि ये सब खेती से संबंधित है, तो विदेशी व्यापार में कुछ बचेगा ही नहीं, ठीक है। नेक्स्ट, खाद्य सामग्री की आपूर्ति। लोगों को खाने पीने का जो सामान है, जिंदा रहने के लिए खाना जरूरी है, खाने के लिए खाने पीने का जो सामान है वो कृषि से ही आता है। इसका मतलब लोगों की जिंदा जिंदगी जो है खेती के ऊपर ही निर्भर है, ठीक है। घरेलू व्यापार, कृषि जो है घरेलू व्यापार को बढ़ाने में सबसे बड़ा योगदान करता है कि देश की में प्रमुख प्रमुख सबसे बड़ी आबादी गांव में रहती है और गांव गांव के लोगों की सबसे बड़ा सबसे बड़ा जो योगदान है वो खेती कृषि का होता है, आय का, ठीक है ना। ऐसे में घरेलू व्यापार खेती जैसे सब्जियां हो गई, फल हो गए, फूल हो गए, ठीक है ना, या फिर मछली हो गई, या फिर यूं कहें दूसरे जड़ी बूटियां हो गई, दवाइयां हो गई, ये सब चीज़ें खेती से होता है और ये खेतों से ही व्यापार बढ़ता है। लास्ट में कृषि जो है राष्ट्र की संपत्ति है, क्योंकि कृषि से ही सब कुछ जुड़ा हुआ है। चाहे वो हम खाद्य सामग्री की बात करें, चाहे हम कच्चे माल की बात करें, चाहे हम जो है सौंदर्यता की बात करें, चाहे हम जो है प्राकृतिक संतुलन की बात करें, खेती से ही बना हुआ रहता है। इसमें खेती को ही यानी कि कृषि को ही राष्ट्र की संपत्ति का दर्जा दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के महत्व को पढ़ने के बाद हमें ये समझना होगा कृषि की विशेषताएं क्या क्या है अर्थव्यवस्था के लिए, ठीक है ना। अगर कृषि की विशेषताओं की बात करें तो सबसे पहली विशेषता वही आ जाती है, भारतीय कृषि जो होता है भारतीय लोगों की आजीविका का प्रमुख स्रोत है कि कुल जनसंख्या का पचपन प्रतिशत लोग जो है खेती पर निर्भर है। ऊपर दूसरा, भारतीय कृषि की सबसे बड़ी विशेषता है निम्न उत्पादकता। हम जो है जिस समय भारत से संबंधित जो दूसरे देश है वो जितना उत्पादन करते हैं उसके कंपेरिजन में भारत की उत्पादकता बहुत ही कम है। देख लीजिए एक बार चावल के उत्पादन की बात करते हैं तो ये जो बात हो रही है ना, ये जो बात हो रही है ये लगभग लगभग उन्नीस सौ साठ इकसठ की डेटा दे रखा है, जहाँ पर जिस समय चीन, ये टन हेक्टर है, एक हेक्टेयर में कितने टन की बात किया जा रहा है, जिस समय चीन जो है एक हेक्टेयर में छः दशमलव आठ टन का, ठीक है ना, छः दशमलव आठ टन जो है चावल का उत्पादन करती थी, उस समय भारत जो है उसका आधा तीन दशमलव छः हमसे ज़्यादा उत्पादन करता था वियतनाम। ये ओवरऑल विश्व की जो एवरेज देखी है वो चार दशमलव पाँच टन है। इसका मतलब हम जो है एवरेज से भी कम उत्पादन करते थे। गेहूं के उत्पादन की बात करते हैं, यू के में एक हेक्टेयर में नौ टन का उत्पादन होता था, चीन में छः दशमलव पाँच और भारत में उसका आधे से भी बहुत कम, that is तीन दशमलव एक, जबकि विश्व का औसत है तीन दशमलव तीन, औसत से भी कम उत्पादन, यानी कि भारत की उत्पादकता बहुत ही निम्न स्तर की थी। दूसरा, जब उत्पादकता निम्न स्तर की होगी तो भारतीय कृषि का विकास दर भी निम्न निम्न दर्जे का था। भारत की विकास की दर करे तो लगभग लगभग वन पॉइंट फोर परसेंट आज भी है कि भारत की विकास नहीं होता, भारतीय कृषि पर उतना ध्यान नहीं होता, क्योंकि भारतीय किसानों की आय बहुत ही कम है। जब आय कम होगी तो विकास पर जो है कम ध्यान दिया जाएगा। सीमित सिंचाई की सुविधा, भारत में अगर हम बात करें उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ नब्बे के बीच में सिंचाई की सुविधा का पर्याप्त अभाव था, ठीक है ना। लोग जो है नहरों से या बारिश के पानी के ऊपर निर्भर थे। सिंचाई के लिए सिंचाई के लिए जो है पर्याप्त सुविधाएं नहीं थी। कहीं कहीं तो बारिश देखा जाए, बारिश होती तो ठीक है खेती हुआ जाती, बारिश नहीं हुई तो खेती बर्बाद। नेक्स्ट है जोतों का छोटा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है भारत में जो है खेती की जो कृषि की जो जोते हैं, नॉर्मली क्या कहा जाता है कि जापान, अमेरिका, कनाडा वगैरह में कि केवल दो प्रतिशत लोग खेती करते हैं और उनके पास जो खेत होते थे ना एक एक के बाद दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ एकड़। लेकिन भारत में जो खेत है वो ऐसा ना हो कि कैसा छोटे छोटे जोते बटा, किसी के पास एक बीघा, किसी के पास दो बीघा, किसी के पास एक एकड़, दो एकड़, तो छोटी छोटी जोते। ध्यान रखना, जोत मतलब खेती का आकार जितना छोटा होता है ना, खेती करना उतना ही मुश्किल होता है। इससे उत्पादकता में भी कमी आती है, क्योंकि हम टेक्निक का इस्तेमाल नहीं कर सकते, अच्छे बीज का इस्तेमाल नहीं कर सकते, हमारी पूंजी उतनी आती नहीं है। तो बड़े सब बहुत बड़ी समस्या है कि जोतों का छोटा छोटा होना। खाद्यान्न फसल की प्राचुरता, भारत में जो कृषि होती है आज के टाइम में भी वो प्रमुखता खाद्यान्न फसलों की ही होती है, जैसे गेहूं हो गया, मक्का हो गया, चावल हो गया, ठीक है ना। व्यावसायिक फसलों की खेती बहुत ही कम होती है। व्यावसायिक मतलब वे फसल जिसको बेच के तुरंत पैसे अर्न की जा सके।
अभी भी भारत में व्यावसायिक खेती का चलन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाया, लोग उतने जागरूक नहीं हो पाए हैं कि कृषि को एक एज ए इंडस्ट्री की तरह, कृषि को एज ए प्रॉफिटेबल बिजनेस की तरह ले, ठीक है ना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है भारत में कृषि अब तो थोड़ा तब भी थोड़ा सही हुआ है, निर्वाह कृषि सच। इसका मतलब ये हुआ कि लोग खेती करते थे केवल अपना पेट भरे। लोग कहते थे यार आप इतना उगा लो ताकि अपना अपने घर का पेट भर जाए। लोग पुरानी मूवी अभी देखेंगे, लोग कहते हैं हमें बहुत नहीं चाहिए, हमें उतना चाहिए जितना हमारा घर। नहीं, गलत है। आपको उतना उगाना है ताकि आप खेती से लाभ भी अर्जित कर सके, आप फ्यूचर के लिए आप अपने बचा भी रख सके। खेती को निर्वाह कृषि समझना सबसे बड़ा नुकसानदायक रहा इंडियन की कृषि के डेवलपमेंट का। नेक्स्ट, छुपी और मौसमी बेरोजगारी। कृषि जो है छुपी और मौसमी बेरोजगारी का सबसे बड़ा सोर्स है। यहाँ पर बेरोजगारी बहुत बढ़ती है। क्यों? मान लीजिए एक खेत है, एक खेत में जो है दो लोगों से काम होता है, लेकिन क्या होता है ना, उस परिवार के सभी लोग, क्योंकि उनके पास करने को कोई दूसरा काम नहीं होता है, वो खेती से जुड़ जाते हैं। तो इस स्थिति से छुपी बेरोजगारी उत्पन्न होती है। दूसरा, खेती जो है सीजनल होता है। मान लीजिए अभी गेहूं बो दिया आपने, और गेहूं बो दिया अभी क्या, क्योंकि ठंड का मौसम, गेहूं बो दिया था, अब जब तक गेहूं दोबारा से तैयार ना हो जाए तब तक कोई काम नहीं, थोड़ा मोटा काम होता है वो एक दो लोग काम कर सकते हैं, जैसे पानी लगाना, सिंचाई करना, खाद देना, वो अलग बात है। लेकिन नॉर्मली जो काम होता है वो जब तीन महीने बाद होगा, यानी कि मार्च में जाके, फरवरी मार्च के लास्ट में जाके शुरू होगा गेहूँ जब पक के तैयार होगा। इसका मतलब उसके बीच के जो दो तीन महीने तब क्या, तो लोग खाली बैठे रहते हैं, तो इससे मौसमी बेरोजगारी भी बढ़ती है। नेक्स्ट है आधुनिक तकनीक का अभाव। भारतीय कृषि में कृषकों के द्वारा आधुनिक तकनीकों का अभाव होता है, यानी कि यहाँ पर अच्छे बीज, ठीक है ना, अच्छे मशीन, सिंचाई की सुविधाओं का पर्याप्त अभाव होता है। और इससे अभाव होता है क्योंकि पूंजी की कमी होती है, लोगों के पास इतने पैसे नहीं होते हैं ताकि वो आधुनिक मशीनों को खरीद सके, ट्रैक्टर खरीद सके, रोटावेटर खरीद सके, हार्वेस्टर खरीद सके, ठीक है ना। प्रॉब्लम यहाँ पर है। और तकनीक उन्नत नहीं होने के कारण भी, क्योंकि हम परंपरागत तकनीक का प्रयोग करके खेती करते हैं, इसलिए हमारी उत्पादकता भी नहीं बढ़ती है। अब इन सब के बाद हमें ये पढ़ना है कि भारतीय कृषि के समक्ष प्रमुख समस्याएं कौन कौन सी है। अगर भारतीय कृषि के समक्ष अगर समस्याओं की बात करते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है भारतीय कृषि के सामने, प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स है, और इतनी सारी प्रॉब्लम्स है कि हम उसको यूं ही नहीं सुधार सकते। सबसे बड़ी प्रॉब्लम अगर बात करें भारतीय कृषि के समक्ष, वो है सिंचाई की व्यवस्था की कमी, क्योंकि सिंचाई की सुविधा नहीं होगी तो खेती सही से नहीं होगी। भारत की कृषि आज भी अगर बात करें तभी बहुत हद तक सुधरा है कि भारत के लोग जो है खुद के नलकूप लगा के काम करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे एरिया है जहाँ पर आज भी केवल केवल बारिश के पानी पर कृषि निर्भर है। बारिश नहीं होती तो कृषि की पूरी व्यवस्था हमारी खराब हो जाती है। सिंचाई की पर्याप्त सुविधा का अभाव है। दूसरा, पूंजी की कमी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पूंजी की लोगों के पास अपने खुद के डेवलपमेंट के लिए अच्छे बीज खरीदने के लिए, कीटनाशक खरीदने के लिए, अच्छे औजार, अच्छी मशीनें, अच्छे तकनीक खरीदने के लिए पैसे नहीं हो पाते। जब पूंजी नहीं हो पाती क्योंकि उनको जल्दी से कहीं से लोन नहीं मिल पाता है, तो जब पैसा नहीं मिलेगा, लोन नहीं मिलेगा, तो उत्पादकता बढ़ाने के लिए वो किस तरह से आगे बढ़ेंगे। परंपरावादी विचारधारा, आज भी लोगों के बीच में खेती से, से जुड़े जो है विचारधारा यूं से, एक पढ़ा लिखा आदमी अगर खेती करना शुरू कर दे, वो कहता है तुझे पढ़ा लिखा इसलिए खेती करने के लिए, तो पढ़ा काहे के लिए है, खेती करना था, पढ़ा लिखा क्यों? लोग सोचते हैं कि खेती जो है सबसे निम्न दर्जे लोगों का काम है, लेकिन जबकि इस सोच को बदलने की जरूरत है, क्योंकि पढ़ा लिखा आदमी खेती करेगा तो नए तरीके से करेगा, उसमें नया इनोवेशन आएगा, नई तकनीक आएगी, नई सोच के साथ खेती होगी, उत्पादकता ही बढ़ेगी। जबकि लोग ये सोचते हैं कि खेती केवल अनपढ़ लोगों का है, जाहिल लोगों का, जिनके पास कोई काम नहीं होता वही खेती करता है, जबकि इस अवधारणा को बदलने की जरूरत है। छोटी एवं बिखरी जोती, जैसे कि मैंने अभी बताया, भारत में खेती का जो आकार आता है वो छोटा छोटा है, किसी के पास एक बीघा, किसी के पास एक एकड़, किसी के पास दो एकड़। ऐसे में इतने छोटी छोटी आकार की खेती में आप कैसे जो है पूंजी लगा सकते हो, आप कैसे मशीनों का इस्तेमाल कर सकते हो, कैसे आप जो है यहाँ पर। दूसरी है बिक्री होती है, किसी का एक एकड़ यहाँ पर है, किसी का यहाँ पर है। ऐसा मान लो सिंचाई के लिए वो नलकूप लगाना भी चाहे तो तीन जगह इसकी खेती है, तीन तीन नलकूप लगाना तो पॉसिबल नहीं है। ऐसी स्थिति में जोतों का बड़ा करना और बिखरी जोतों का एक जगह करना बहुत ज़्यादा जरूरी, जिसमें सरकार ने काफ़ी हद तक काम किया भी है। व्यवस्थित वितरण प्रणाली की कमी, भारत में एक मैनेज्ड वे में एक ऑर्गेनाइज्ड जो है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बहुत ही ज़्यादा कमी है। क्यों कमी है कि भारत में जो मान लो सरकार ने जो है खाद का निर्माण की, खाद बांटना, तो ऐसे में खाद पर सबसे बड़ा अधिकार कौन है? जो बड़े किसान हैं, वो लोग सारे खाद अपने कब्जे में ले लेते हैं किसी तरीके से साम दंड भेद लगाकर। और जो छोटे किसान होते हैं बेचारे, उनको खाद नहीं मिल पाता है, एटलीस्ट वो जो है फिर महंगा खाद खरीदना पड़ता है उसको। तो एक सिस्टम प्रणाली बनना चाहिए ताकि छोटे किसानों को भी फायदा मिले और वो भी खेती को आगे बढ़ा सके। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए सरकार ने क्या किया, तो कृषि उत्पादकता में वृद्धि हेतु सरकार द्वारा उठाए गए प्रमुख कदम कौन कौन से हैं? What are the steps that taken by the government to develop the Indian agriculture, the productivity of the country. That means इसको तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं, संस्थागत सुधार, तकनीकी सुधार और नवीन योजनाएं। तो संस्थागत सुधार में अगर बात करते हैं तो संस्थागत सुधार जो हमारे यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट हुए, ठीक है ना, रिफॉर्म्स हुए, सबसे पहला है भूमि सुधार। ठीक है, भूमि सुधार। भूमि सुधार में क्या हुआ? भूमि सुधार में ये हुआ, सरकार ने सबसे पहले मध्यस्थों को समाप्त किया। किसको? मध्यस्थ। मध्यस्थ मतलब जो जमींदार व्यवस्था, क्योंकि अंग्रेजों ने सबसे ज़्यादा बर्बाद किया इंडिया में जमींदारों को लगा के। जमींदार है, महालवाड़ी व्यवस्था है, रैयतवाड़ी व्यवस्था है, सरकार ने इन सबको ख़त्म कर दिया।
दूसरा, काश्तकारी व्यवस्था में सुधार किया, जैसे जो लगान था, अनियमित लगान था, उसको नियमित किया, पट्टा दिया गया, ठीक है ना। भू लोगों जो किसान थे, जो एक्चुअल जो खेती करने वाले थे, उनको अपने उनकी खेती का अधिकार दिया गया। दूसरा, जोतों की अधिकतम कुछ, क्योंकि उस समय ऐसा था कि जमींदार जो थे, बड़े बड़े किसान, उनके पास अनलिमिटेड खेती हुआ, बहुत ज़्यादा, तो जो जोतों को रखने का जो अधिकतम सीमा है उसको लिमिट कर दिया कि लोग इतने से ज़्यादा खेती अपने पास नहीं रख सकते। और दूसरा, जोतों की दोबारा चकबंदी की गई। चकबंदी का मतलब जो बिखरी हुई खेती थी, जो पड़ी बेकार पड़ी हुई खेती, उन सबको लोगों ने, सरकार ने अपने कब्जे में लिया, फिर इसको सही काश्तकार के बीच में डिस्ट्रीब्यूट किया। इसका बहुत बड़ा फायदा हुआ इंडियन को, क्योंकि इसी का नतीजा लास्ट में ग्रीन रेवोल्यूशन के रूप में आया। ठीक है, साख संबंधी सुविधाओं में सुधार, लोगों को लोन नहीं मिलता था, ऋण नहीं, उसमें सुधार किया। इसके लिए सरकार ने सहकारी साख समितियों का निर्माण किया, भूमि विकास बैंक का निर्माण, ग्रामीण विकास बैंक का निर्माण किया और सबसे इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट ने जो है यहाँ पर नाबार्ड बनाया, जिसका एकमात्र कार्य कृषि ग्रामीण क्षेत्रों के विकास से संबंधित योजनाओं का निर्माण करना, साख की व्यवस्था करना और सरकार उससे संबंधित आंकड़ों को एकत्रित करना। नाबार्ड के आने के बाद से काफ़ी हद तक ग्रामीण क्षेत्र में जो साख की सुविधा है, जो ऋण की सुविधा का विकास हुआ, लोगों को काफ़ी फायदा हुआ। विपणन की सुविधा, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, मान लीजिए हमने किसी एन तैन किसी तरह से उत्पाद को उगा भी लिया, ठीक है ना, खेती से प्रोडक्टिविटी बढ़ा भी ली, तो उसको बेचेंगे कहाँ पर? सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी उस समय कि मंडी की कमी होना, बाजार की कमी, बाजार नहीं मिलता था। जो मीडिएटर्स थे, जो दलाल लोग औने पौने दाम में खरीदते थे और उसको महंगे दाम में दूसरे लोगों को बेच देते थे। तो विपणन की सुविधा सुधार के लिए गवर्नमेंट ने जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य कुछ फसलों में लगाया ताकि लोगों को उनकी उपज का अच्छे से अच्छे दाम मिल सके। नियमित मंडियां बनाई गई, आज के डेट में देखा हर तहसील में लगभग लगभग मंडियां हैं। और सहकारी बिक्री समितियां बनाई गई। लोग ये समितियां जो है उनके गाँव में, ग्राम सभाओं में जाके लोगों को उपज को परचेस करती हैं। इससे लोगों को, किसानों को अच्छी खासी इनकम मिलनी शुरू हो गई और उनको फायदा हुआ, विकास होना शुरू हुआ। इसके अलावा तकनीकी सुधार किया गया, ठीक है ना, टेक्निकल रिफॉर्म जिसको बोलते हैं। इसके लिए अधिक उत्पादकता वाले बीज प्रोवाइड किए गए, एच वाई बी जिसको बोलते हैं, ठीक है ना, हाई यील्ड वैरायटी सीड्स, उन्नत सीड जिससे अधिक उत्पादकता बढ़, क्योंकि पुराने समय में क्या था ना, खेती अपने खेतों में जो उगाता था उसी को एज ए बीज रख देता था, उसमें कीड़े वगैरह लग जाते थे, ऐसे में उत्पादकता दोबारा खराब हो जाती थी। लेकिन गवर्नमेंट ने जो है अधिक उत्पादकता वाले बीज प्रोवाइड किए, उर्वरकों का प्रयोग, मतलब फर्टिलाइजर जिसको बोलते हैं, सिंचाई की विकास करवाया गया, नहरें खुदवाई गई, नलकूप लगवाए गए ताकि लोगों को सिंचाई की पर्याप्त सुविधा प्रदान की जाए। फसल संरक्षण के लिए जो है गोडाउन बनाए गए, रिजर्व सिस्टम बनाए गए, प्रिजर्व सिस्टम बनाए गए, तो लोग ताकि किसान जो है अगर अच्छा दाम नहीं मिल रहा है तो उसको बचा के भी रख सके, लंबे टाइम तक उसको स्टोर करके रख सके। ये सरकार के द्वारा सुविधाएं शुरू की गई। इसके अलावा सरकार ने कुछ नवीन सुधार की जिसमें योजनाएं बनाई गई कृषि क्षेत्र में विकास के लिए। उस योजना में जैसे खाद्यान्न बैंक योजना, खाद्यान्न बैंक योजना का शुरुआत हुआ था कब से? दो हज़ार दो में। और उस योजना के अंतर्गत किस आ, क्या किया गया? इस योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा ग्राम पंचायत में लागू की गई है। ये ग्राम पंचायत में शुरू हुआ। इस योजना में देश भर में वन पॉइंट वन फोर, ठीक है ना, एक लाख चौदह हजार गांवों में खाद्यान्न बैंकों की शुरुआत किया गया कि लोग अपने खाद्यान्न जो बेच नहीं पा रहे उसको जमा करके रख सकते हैं। फिर है हाईटेक सिंचाई योजना। ये हाईटेक सिंचाई योजना, ठीक है ना, ये कंप्यूटरीकृत सिंचाई योजना थी। कंप्यूटर के निर्देश से जो है नहर वगैरह के द्वारा जो नहरों को कंप्यूटर से जोड़ा गया, इसके जो गेट जो है वो कंप्यूटर के बटन से खुलते थे, जहां जिसकी जरूरत है बटन दबा दिया जाता और ये खुल गया था। हालांकि ये सुविधा हर जगह फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं हो पाई, लेकिन काफ़ी हद तक नहरों का जाल तो बढ़ा इससे। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना का जो प्रारंभ दो हज़ार सात में हुआ, ठीक है, और इसका मेन उद्देश्य था कृषि में निवेश को बढ़ावा देना, ताकि लोग कृषि में निवेश कर सके और लोगों को पूंजी मिल सके जिससे उत्पादकता को बढ़ा सके। उसके बाद है कृषि आय बीमा योजना। कृषि आय बीमा योजना, ठीक है, ये बीमा योजना क्या होता है? सरकार द्वारा इस योजना के अंदर किसानों के लिए न्यूनतम गारंटी शुद्ध आय सुनिश्चित की जाती थी कि लोगों की जो आय है वो निश्चित हो सके और उस उनको हानि से बचाया जा सके। उसके बाद शुरू हुआ राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना का शुरुआत किया गया उन्नीस सौ निन्यानवे से ले निन्यानवे दो हज़ार के बीच में। और रबी की फसल यानी कि जो ठंडे की फसल होती है, इस मौसम में प्रारंभ योजना ने व्यापक फसल बीमा का स्थान लिया। इसमें क्या किया था, फसलों का बीमा कराया जाता है, यानी कि फसल मान लो खराब हो जाए, प्राकृतिक आपदाएं आ जाए, आग लग जाए, इससे फसल को होने वाले नुकसान की भरपाई की जा सके। फिर विशेष कृषि उपज योजना, विशेष कृषि उपज योजना की शुरुआत हुई थी एक अप्रैल दो हज़ार चार से। इस इसका उद्देश्य था फलों, वनस्पतियों, फूलों, लघु वानिकी उत्पादों को निर्यातों को यानी कि निर्यात करने के लिए, निर्यात को बढ़ावा देने के लिए एक्सपोर्ट को बढ़ावा दिया गया। और लास्ट में किसान क्रेडिट कार्ड योजना, किसान किसान क्रेडिट कार्ड की योजना शुरू हुई उन्नीस सौ अट्ठानवे में। और इसके अलावा इसमें जो है कृषि क्षेत्र के किसानों, छोटे छोटे किसानों को ऋण सुविधा प्रोवाइड करने की, मतलब जिनके पास किसान क्रेडिट कार्ड था उनको ऋण जो है आसानी से प्राप्त हो जाता था। ठीक है, तो ये रही भारतीय कृषि की दशाएं। आपको कैसे लगा, आपको ये क्लास समझ में आया? क्योंकि इससे रिलेटेड एग्जामिनेशन में लॉन्ग क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है ना, दोस्तों के बीच शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you everyone, bye.